महा संग्राम दोहसार चौबीस आप देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूँ पुनीत मिश्रा बीजेपी ने राजसभा चुनाव के लिए मध्यप्रदेश से उमीदवारों के नामों की घोशना करती है इन में चार नेताओं के नाम हैं पार्टी ने अपने प्रत्याशी घोशित करते समय जातीय समी करणों को ध्यान में रखा है मध्यप्रदेश की पांच राजसभा सीटों में से चार पर बीजेपी की जीतने की उमीद है जबकि एक सीट कॉंग्रिस के खाते में जा सकती है मध्यप्रदेश में बीजेपी ने राजसभा के चार उमिदबारों का एलान कर दिया है पार्टी ने जिन लोगों को प्रत्याशी बनाया है उसमें किंद्री, सुचना और प्रसारन मंत्राले में राजसभा का उमिदबार बनाया गया है प्रसान में जास के खाते है प्रदेश में खाली हो रही राजसभा की पांच सीटों के लिए 27 फरवरी को चुनाफ कर आए जाने हैं प्रदेश में विधायकों के संख्याबल के अधार पर बीजेपी चार सीटे जीतने की स्थिती में हैं जबकि कॉंग्रेस एक सीट जीत सकती है 27 फरवरी को सुबह 9 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक वोटिंग का समय है और उसी दिन शाम 5 बजे से मतगरना की जाएगी पिछले लगबग 45 वर्षों से लगातार हम किसानों के बीच में काम कर रहे हैं और किसानों को सरकारों के एजेंडे में स्थान मिले यह हमारे जीवन का लक्ष था इस लक्ष को पूरा करने का काम हमारे देश की येशेश्वी प्रदान मंत्री मांदी नरेंद्र मोधी जी ने किया है ग्राम पंचायत के पंच के चुनाओं लड़कर मैंने अपनी राजनेतिक शुरुवात की थी और निरंतर उस पदचिन्नों पर चलते हुए भारती जन्ता पार्टी के एक छोटे कारिकरता करूप में काम करते करते भारती जन्ता पार्टी ने कब मुझे महीला मुर्चा का पधिशन बना दिया मैं खुद आश्चर चकीत थी और नाते में बहुत आविनद्धन करती हुए और बहुत क्रटता ज्यापित करती हूं शेले समझेंगे और उस काम को करने का पूरा प्रियास करेंगे मनबचन करम से बीजेपी ने अपने राज्ज सभा उमीदवार घोशित करते समय जाती और शित्री समीकरण का भी ध्यान रखा पाटी के चार प्रत्याशियों में से दो S.C. और दो O.V.C. बरगी के उमीदवार हैं इसमें बंसिलाल गुजर और उमेश नाध महराज मालवा शित्र से आते हैं शेलेंद्र भधादौरिया के साथ पवन गौर्ड न्यूज जेटीन मध्य प्रदेश पराई अब बीजेपी के जो चार उमीदवार जो हैं उनके बारे में आपको बता देते हैं कि कौन-कौन से चार उमीदवार उतारे गए हैं बंसिलाल गुजर सबसे पहला नाम जो है बंसिलाल गुजर का है वे किसान नेता भी माने जाते हैं किसानों के लिए लंबे वक्ते से काम कर रहे हैं और बंसिलाल गुजर ओवी सी समाज के बीजेपी किसान नेता हैं लेकिन अभी इस वक्त आप माया नरोलिया जो हैं इनको आप देख रहे हैं पंच से इन्होंने अपने राजनितिक करियर की शुरुआत की थी सबसे फहले पं लंबे वक्त तक उन्होंने जमीन पर काम किया माया नरोलिया ने और चार उमीदवारों उनसे एक माया नरोलिया बीजेपी महिला मोचा की प्रदेश अध्यक्ष भी इसके पहले वो बनाई गई थी और अब उन्हें राज्यसभा भेजा जा रहा है तो ये माया नरोलिया के बारे में आपने जान का रिए और बीजेपी के चार उमीदवार जो हैं इन में उमेश नात महराज की भी बाट कर ले देखिए बनसी लाल कूर्जर आ गये बनसी लाल कूर्जर जो हैं OBC समाज के बीजेपी किसान नेता है किसानों के बीच अच्छी तकड उनकी मानी जाती है बंसीलाल कुर्जा किसानों किलिए काम करते outward यह और अब बात करते हैं तीसरे उमीद्वार की तो बीज़ी के चार उमीद्वारों में से तीसरा उमिद्वार जो है उमेश नाथ महराज को बनाया जया मोहन यादा और शिवराज के भी इनके आश्रम जाते रहे हैं उमेशनाथ महराज के आश्रम पीठा धीश्वार वालिकमी की समाज से उमेशनाथ महराज आते हैं और ये जो हैं ये मालवा से आते हैं आमिद शाह और मोहन भागवत ने भी इन से आशीरबाद लिया था मोहन यादव और शिवराज सिंग चोहान भी उनके रमिलाडू बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं और अनुसूचित जाती जो है उसके आयोग के उपाध्यक्ष भी आप रहे हैं लंबे समय से स्वयम सेवक संग से जुड़े रहे अपनी सेवाएं देते रहे और अब बीजेपी के जो चार उमीदवार हैं उनमें एल मुरुगन का भी नाम है जिनको राज्यसभा भेज़ी जाने की पार्टी ने तैयारी कर ली है इधर MP कॉंग्रेस की बात कर लें तो कॉंग्रेस के राज्यसभा उमीदवार भी घुशित कर दी गए हैं और एक सीट क्योंकि माना जा रहे कि पांस सीट जो खाली हुई है उसमें एक सीट कॉंग्रेस जीच सकती है और कॉंग्रेस की तरफ से एक ही प्रतियाश्य के नाम का एलान किया गया अशोक सिंग्ध। लेकिन सुनिया गांधी तो रजिस्थान से जा रही है ये जानकरी आ चुकी है पर जाउनों हमें दाखिल कर दिया है और राज्यसभा कमलनाथ क्योंकि कल डिनर डिप्लोमेसी जो हुई थी वहाँ पर खाली कागस पर हस्ताक्षर करा लिए गए थे विधायकों के और अब जो है अशोक सिंग के नाम पर मुहर लग चुकी है राज्यसभा उम्मीदवार कॉंग्रेस ने उन्हें बना लिया है दिग्वजे सिंग के कट्टर समर्थक अशोक सिंग मने जाते हैं चार बार गौलियर से लड़े जरूर कामियावी उन्हें नहीं मिल पाई थी लिए इसने मद्यप्रदेश से रास्वा प्रत्यासी के तौर पर अशोक सिंग को प्रत्यासी बनाया है वो हमारे साथ मौयूद है वाई साथ कितना बड़ा करम सरकार आप मानते हैं पार्टी का कि आपको एक वार फिर बारोस जाता है हमारे सभी वरिष्ट नेतर तो आदरनी सोनिया जी राहूल जी खरगे जी और मद्यप्रदेश के सभी वरिष्ट नेताओं का अभार व्यक्ति करता हूं जिन्हों ने मुझ जैसे छोटे से कारकरता को ये समान दिया है मैं प्रयास करूँगा कि कारकरता हूं कि उमीदों प और उसके काम सभी लोगों को साथ चलने कर चलने की जो हमारी रीती नीती है उसमें प्रयास रहे हैं कि हम उसी तरह काम करें लेकिन क्या मानते हैं अब आपको जाजिसे दिगज नेता को मिलान में राज्ट रजवा जाएंगे तो क्या लगता है कि अपने छेतर के और सभाज उठाने होगी में उठाने का प्रयाज करता रहे हैं और आई अब बात कर लेते हैं 36 गड़ की 36 गड़ से भी राज्य सभा के लिए राजा देवेंद्र प्रताप सिंग को गाड़ी ने उमीद्वार बना दिया एक इसीट खाली हो रही है सरूज पांड़े इसके पहले थी और अब जो खाली हो रही सरूज पांड़ी की सीट अब राजा देवेंद्र प्रताप सिंग को जो उमीद्वार बनाया गया उन्होंने आज नॉमीद्वार बनाए गये हैं राज्य सभा उमीद्वार के लिए उन्होंने नामंकन भर दिय विधान सभा पहुंचे थे और राज्य सभा का नॉमिनिशन उन्हों ने कर दिया सधन में 30 से ज्यादा प्रस्तावक के रूप में लोग मौचूद रहे 27 परवरी को राज्य सभा का चुनाव होना है और 36 गड़ की एक सीट पर ये चुनाव होना है मीडिया से पता चला ये प्रत्यासी बनाए गए हैं और बड़ा अश्यर हुआ और विश्वास नहीं हो रहा था कि मुझ जैसे छोटे से कार्यकरता को भाजबा इतना आगे पहुंचा देगी साथ ही मैं आखाश शुक्ला रायपूर से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए हैं उनके पास भी चलते हैं सबसे पहले आकाश के पास चलते हैं क्योंकि 36 गड़ में एक ही सीट है और और एक सीट अगर देखा जाए तो यहां पर बिल्कुल साफ तोर पर तस्वीर तो साफ तोर पर नसर आही रही है आज नॉमिनेशन भी हो गया आकश्ट जानकरीदी जी बिल्कुल आज नॉमिनेशन हुआ और जो देविन प्रताप सिंग यहां पर विधान सभा पहुंचे थे और उन्होंने नामांकन जो है वो भरा है और इसके साथ ही जो उनके साथ है मुख्य मंत्रे विष्णु देव शाय थे तमाम मंत्री थे उन्हें विष्णु देव और मंत्रियों ने शुब काम नाया दी इसके साथ उन्होंने मीडिया से चर्चा करते हुए यह कहा कि जब उन्हें नौमित किया गया है राजसभा के लिए तो उन्हें जानकारी सोचल मीडिया के माध्दम से मिली है और वो राजसभा चुने जाने के बाद सीधे छेतर का विकास करना चाहेंगे और जो मुख्य मुद्दे हैं उन्हें पर फोकस करना चाहेंगे तो मीडिया से रुबरू होते हुए उन्होंने सारी बाते कहीं कल अंतिम्तिती है राजसभा का और बता दे कि राजसभा के लिए अभी कांग्रेस ने किसी तरीके से उम्मिद्वार गोसित नहीं किया है तो ऐसे में एक तरीके से देखा जा रहा है कि निर्विरो चुने जा सकते हैं जी बीजेपी ने चार प्रतियाशियों के नामों का एलान कर दिया, खुश भी हैं सब लोग, लेकिन इस बीच माना ये जा रहा है कि बीजेपी पांचवा प्रतियाशी भी उतार सकती है, क्या जानकारी इसको लेकर क्या इस राजनिती के कलियारे में इसको लेकर क्या कुछ चल कि अगर मैं अंक करड़त के लिहाद से देखो तो पांस सीटे खाली हुए उसमें से चार बीजेपी की सीट थी और एक जो है वो कॉंग्रेस की सीट और बढ़तमान में जिस तरीके से विधायकों के उसलियाद से यह माना जा रहा है कि चार सीटे आसानी से बीजेपी के खाते एक सीट जो है कोई प्रत्याशी उटार सकती हाला कि इसको लेकर अभी कोई भी नेता कुछ भी बोले को तयार नहीं है वहां ने कहा था इसका नेर्ड़ाय आला कमान लेगा लेकिन जिस तरीके से जो गड़त है विदायकों का 163 जो है वो बीजेपी के पास है और 66 जो है तो ऐसे में पांचवा प्रत्यासी बीजिपी साहएध ना इसे में पॉपांचवा प्रत्यासी विछपी यहां उतारेगे क्योंकि देखे सेफ साइड में चार सीटे जो है वो बीजेपी पर पास जाती साफ तोर पर नजर आ रही है और यही कारणने कि कॉंग्रेस ने भी केवल एक प्रत्यासी को उता रहा है आज चुकि नामों का ऐलान हुआ है मद्दप्रदेश में सभी जो पांच प्रत्यासी है कल वो अपना नौमीनिसन फाइल करने के लिए ब्रहान सभा पहुंचेंगे बीजेपी तमाम यो तरयारियां कर ली है तमाम जो यहां पर मौदूद रहेंगे मद्दप्रदेश सरकार के मुखिया यहाँ पर मौदूद रहेंगे तो और जिन-बरगों से यह लोग आते सादू समाज के लोग यहां पर मौदूद रहेंगे तो चारों प्रत्यासी जो है वह एक साथ बीजेपी कारणा से निकल कर बिदान सभा पहुंचेंगे और अपना नॉमिरेशन फायल करेंगे अगर दूसरी तरह बात कॉंग्रेस की करें तो कॉंग्रेस के प्रत्यासी कुछ नॉमिनेशन फायल होगा बहुत शुक्री आपका इस जानकारे के लिए आकाश हमारे से योगी बिचानकारे दे रहे थे राइपोर से शेरेंद्र भी दे रहे थे पूर्व कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने राजज्यस्थान सभा के लिए नॉमिनेशन कर दिया है आज करीब 12 बजे कॉंग्रेस के बड़े नेताओं के साथ सोनिया गांधी राज़स्थान विधान सभा पहुंची उनके नामंकन के दौरान राहूल और प्रियंका गांधी भी मौजूद थे सोनिया के आज सुबह जयपुर पहुंचने के बाद ही पार्टी ने उनके न सभा में जाने के लिए नॉमिनिशन भरा है इससे पहले बे उतर प्रदेश की राय बरे लोग सभा सीट से चुनाव लड़ा करती थी